वरून गांधी की दो हजार चोबिस में क्या पॉलिटिक्स रहने वाली है? क्या बीजेपी वरून गांधी पर कोई एक्शन लेगी? अगर एक्शन नहीं ले रही तो इसके पीछे वजा क्या है? और कौन सी वो पार्टिया हैं जो वरून गांधी का बाहें फैला कर स्वागत कर सकती है? लोक्सवाच नॉब में महज देड़ साल बचे हैं विपक्षी पार्टियां के अंदर सरकार पर हमलावर है वहीं वीजेपी सांसद वरून गांधी अपनी ही पार्टि को लेकर आक्रमक हैं सरकार की नीतियों की बखिया उधिर रहे हैं ऐसे में कई तरह के सवाल उठते हैं हम इस खबर में उन तमाम सवालों पर बात करेंगे उनके जवाब को खंगालने की कोशिस करेंगे लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें 2024 के लोक्सवा चनाब को लेकर माहोल बनना शुरू हो चुका है वरून गांधी वक्त के साथ बीजेपी पर हमलावर होते जा रहे हैं इतना तो साफ है कि 2024 के लोक्सवा चनाब में बीजेपी वरून गांधी को टिकट नहीं देने वाली है मतलब इसी बीच वरून गांधी किसी न किसी पार्टी का दामन थाम नेंगे उतर परदेश में समाजवादी पार्टी की नजर वरून गांधी पर है यूपी के विधान साथ चनाब के वक्त भी ऐसी अटकरेन लग रही थी कि वरून गांधी सपा का दामन थाम सकते हैं लेकिन वरून गांधी ने ऐसा नहीं किया अभी भी समाजवादी पार्टी यह चाहती है कि वरुन गांधी उनके पक्ष में आ जाए ताकि उत्तरपर्देश में समाजवादी पार्टी का पलरा भारी हो जाए क्योंकि अगर वरुन गांधी कॉंग्रेस में जाते हैं तो इसे कॉंग्रेस मजबूत होगी और कॉंग्रेस के मजबूत होने का मतलब है समाजवादी पार्टी का कमजोर होना क्योंकि कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी का वोट बेंक एक ही है और समाजवादी पार्टी अच्छी बॉंडिंग है दुनों की बीच बादचीत होती रही है लंबे वक्त से लिकिन अब ये बादचीत राजितिक होने लगी है। कहादार आए कि बीचेपी में असुरक्षित और घूटन महसूस कर रहे वरुन गांधी कॉंग्रेस पार्टी में शामिल होने के एक चुक है। और सांसद भी बने रहे हैं। इस गेम प्लान को भाबते हुए बीचेपी जानबुचकर पीम मोदी और यूपी के सीम योगी आधितनात के खिलाफ वरुन के बयानों को नजरंदाज कर रही है। हलाके उन्होंने हद पार कर दी है और कई लोग उनके खिलाफ अनुख्याशनात्मक कारवाई की मांग कर रहे हैं। वरुन भी यही चाहते हैं क्योंकि बीचेपी से निलंबन से यह सुनेशित होगा कि वो फ्री हो गये हैं और साथ ही दल बदल विरोधी कानून के तहत उन्हें सांसत के रूप में अयोग नहीं ठाराया जा सकेगा। अब देखने वाली बात होगी क्या वाकई में बीजेपी कोई बड़ी कारवाई करती है और अगर वरुन गांधी को अपनी पार्टी से निस्काशित कर देती है तो फिर वरुन गांधी किसके साथ जाएंगे कॉंग्रेस के साथ या फिर समाजबादी पार्टी, बीमसी, आ